Padhai Nahi Ho Rahi, पढ़ाई नहीं हो रही, पढ़ाई नहीं हो रही, यार मुझसे ना पढ़ाई नहीं हो रही, यार अब क्या करूं, पढ़ाई नहीं हो रही। क्या आपके भी ऐसे क्वेश्चन दिमाग में चल रहे हैं और आप अब ये सोच रहे हैं कि पढ़ाई नहीं हो रही, अब क्या करूं? तो आइए आपको मैं कुछ बताने की कोशिश करता हूं। आपने बैच ले लिया लेकिन फिर भी आप ये सोच रहे हो पढ़ाई नहीं हो रही। आपको पता है एग्जाम का नोटिफिकेशन आ चुका है लेकिन पढ़ाई नहीं हो रही। आपको पता है मेरा एग्जाम के दिन बचे हैं कम लेकिन पढ़ाई नहीं हो रही। आपको पता है कि आपको करने हैं अपने सपने पूरे लेकिन पढ़ाई नहीं हो रही। आपको पता है कि आपसे लगा के आस बैठे हैं आपके पेरेंट्स लेकिन पढ़ाई नहीं हो रही। तो ऐसा क्या है कि क्यों हमसे ये पढ़ाई नहीं हो रही? हम हर दिन लेके बैठते हैं कुछ ना कुछ, एक सब्जेक्ट को लेते हैं, उसको पढ़ते हैं, बोलते हैं इसमें दो घंटे लगाएंगे, इसमें तीन घंटे लगाएंगे, पढ़ाई नहीं हो रही। और ख़ासकर अगर आपने एक बारी पेपर दे दिया है और उसके बाद अब आप दोबारा पढ़ाई कर रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि एक अच्छे कॉलेज में मेरा एडमिशन हो जाए, ड्रॉप लिया है आपने लेकिन उसके बावजूद भी पढ़ाई नहीं हो रही। तो यहाँ पर ये जानना ज़रूरी है बच्चे कि ये क्यों नहीं हो रहा है आपके साथ। क्या आप यहाँ पर अकेले हैं? ऐसा नहीं है, आपकी तरह ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके साथ ऐसा होता है कि सब कुछ कर लेने के बाद भी उनको लगता है यार क्या करूं, मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही। लेकिन यहाँ पर समझिए कि पढ़ाई ना होने के सबसे कारण क्या हो जाते हैं, वो है डिस्ट्रैक्शंस। जब आप डिस्ट्रैक्शंस की बात करते हो तो डिस्ट्रैक्शंस आपके पास अलग-अलग तरीके के होते हैं बच्चे। आपके पास आपके आसपास का आउटवर्ड माहौल एक डिस्ट्रैक्शन होता है, आपका सोशल मीडिया एक डिस्ट्रैक्शन होता है, आपके पास आ, वो कहते हैं ना एलिस इन वंडरलैंड में बैठ के बस सोचता रहता हूँ, ठीक है, मैं क्या करता रहता हूँ, मैं बैठ के सोचता रहता हूँ। इतने सारे डिस्ट्रैक्शन से कैसे जूझोगे आप? आप हमेशा ये चीज़ सोचते रहते हो, पढ़ते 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 मेरा पेन यहाँ गया और पढ़ते पढ़ते मेरा पेन से बस मैं सोचता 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 चला गया। तो आप क्या कर रहे हो? आप कुछ नहीं कर रहे हो, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। और इसी टाइम पे शायद एक जना कहीं पर बैठ के पढ़ाई कर रहा होगा और वो इंसान होगा जिसका उस लिस्ट में नाम आ जाएगा जहां पर आप चाहते हो कि आपका नाम भी हो। तो डिस्ट्रैक्शन से इतनी देर, थोड़े दिनों की दूर रहोगे तो आपको बिल्कुल, वो कहते हैं ना कि एक हम एक साइंस वाले बच्चे को हम एक कॉमर्स वाले बच्चे से जब या ह्यूमैनिटीज़ वाले बच्चे के साथ जब कंपेयर करते हैं तो साइंस वाले बच्चों को क्यों हमेशा ये कहा जाता है कि ये डिटर्मिन्ड है? क्योंकि अगर वो जेई और नीट का पेपर दे रहा था तो वो एक साल नहीं, वो एक साल दो साल अपनी पूरी तपस्या में है उस वक्त, उस पूरी तपस्या का उसको फल मिलता है जब उसका एक सिलेक्शन हो जाता है नीट में या फिर उसका आईआईटी में सिलेक्शन हो जाता है। और जब वो सिलेक्शन हो जाता है तो कहीं ना कहीं आपके पूरे परिवार का सिलेक्शन होता है और उनका जो सीना है वो गर्व से चौड़ा हो जाता है। लेकिन यहाँ पर हम लोग साल भर यही सोचते रह जाते हैं पढ़ाई नहीं हो रही, लेकिन उस पढ़ाई को आपको कैसे हटा के आगे बढ़ना है और किस तरीके से इस वक्त को यूटिलाइज करना है, ये वक्त है बच्चे। थोड़ा सा अगर आपने डिसिप्लिन की तरह से काम करना शुरू कर दिया तो डेफिनेटली आपकी चीज़ें हो जाएंगी। तो अगर हम इसमें बाद में देखते हैं Discipline is the key. Discipline किस चीज़ का होना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि आप वहां पर दो घंटे बैठकर दिखा रहे हैं कि देखिए मैं तो पढ़ रहा हूं, लेकिन उस दो घंटे का आउटपुट क्या हो रहा है आपके पास, वो ज़्यादा ज़रूरी है। आपको ये ज़रूर देखना है वहाँ पर कि मैं अपना जो काम कर रहा हूँ वो किस तरीके से कर रहा हूँ। एक साल के लिए जब एक इंसान का you know क्या कहते हैं लास्ट मोटो, एक चीज़ डेस्टिनेशन उसने डिसाइड कर ली कि मुझे उस कॉलेज में जाना है, वो इस एक पूरे साल लग जाता है। आपको देना है clat का पेपर, आपको देना है cuet pg का पेपर, आपको देना है MHCET का पेपर, आपको देना है cuet ug का पेपर। तो ये डिसिप्लिन तो लाना पड़ेगा ना। ये है ना, जब आपके घर वाले आपको कहते हैं कि बेटा बस अभी पढ़ाई कर लो, आगे की लाइफ सेट है, तो मैं ये बोलता हूँ बच्चों को कि आपसे तो आपकी लाइफ शुरू हुई है, सेट कैसे हो सकती है? Because man is a bundle of wants from his cradle to his grave, है कि नहीं? तो बच्चे ये समझ लो बच्चे कि अभी का मज़ा आपको बाद में दे सकता है सज़ा, और अगर अभी आपने थोड़ी सी सज़ा ले ली और इस डिस्ट्रैक्शन से दूर हो गए, चाहे वो सोशल मीडिया के हों, चाहे वो किसी और चीज़ के हों, तो बाद में आपको मज़ा ही मज़ा मिलेगा। अभी अगर आपका दोस्त कहीं जाकर घूम रहा है और कहीं आपके वीडियो गेम खेल रहा है, तो आप इस वक्त यूटिलाइज करके आप एक ऐसे कॉलेज में पहुंच सकते हो जिसके बाद वीडियो गेम नहीं, आप पूरी दुनिया घूम सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि इस वक्त का जो छोटा सा मज़ा है वो आप अगर लें और उसको त्याग दें। मैं ये भी नहीं कहता कि आप पूरी तरीके से उसको छोड़ दो, बट लेकिन कोशिश ये करो कि आप उस तरीके से मैनेज करो उसको, डिसिप्लिन में रहो कि आपके पास वो चीज़ें अच्छे से हो जाएं। तो आपके पास सेल्फ डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन रहेंगे तो डेफिनेटली आपको वो मंजिल मिल जाएगी जो आपने अपने लिए सोची है। आप उस इंसान से देखिए जो अपने आप को कट ऑफ कर लेता है हर चीज़ से, लेकिन जब उसका रिजल्ट आता है हर कोई इंसान उससे आके मिलना चाहता है। वो एक साल अगर आपने अपनी मेहनत पे लगा दिया, उसका जो रिवॉर्ड आपके पास आएगा वो इतना शानदार होगा कि आप खुद you know एक कहते हैं ना, खुद आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि ओह ये क्या मिल गया मुझे। तो इस चीज़ के लिए आपको थोड़ा सा सेल्फ डिसिप्लिन दिखाना पड़ेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट चीज़ जो आती है कंसंट्रेशन। इसमें बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है। सर मैं पढ़ते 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 आ, खो जाता हूँ, मुझसे कंसंट्रेशन नहीं हो पाती, मुझे आ, एक जगह बैठने में प्रॉब्लम होती है। ये सबके साथ हो सकता है। कुछ दिन ऐसे होते हैं जहाँ पर आपका कुछ करने का मन नहीं है, उस टाइम पे आप अपने आप को थोड़ा सा फ्री कर सकते हैं, लेकिन फिर वापस आइए, बैठिए वहाँ पे, थोड़े ब्रेक्स में पढ़िए। अगर आप उस ब्रेक्स में पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपको उस चीज़ का फ़ायदा होगा और आपको डेफिनेटली उससे आगे प्रेरणा मिलेगी कि किस तरीके से आप आगे बढ़ें।
तो बेटा पढ़ाई नहीं हो रही ये एक एक्सक्यूज़ है, क्योंकि उस समय जिस समय आप ये एक्सक्यूज़ दे रहे हो कि मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही या फिर मैं मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, शायद किसी कोने में एक जना बैठ के उस टाइम को यूटिलाइज करके अपनी सीट कर रहा होगा पक्की, जो सीट आपने भी देखी है अपने सपने में। और अगर आप चाहते हैं उस सपने को पूरा करना तो आपको सिर्फ एक चीज़ करनी पड़ेगी, वो है डिसिप्लिन। आपको हर एक दिन अपना इस तरीके से जीना पड़ेगा कि आपको लगे कि आज मैंने कुछ अपने अंदर वैल्यू एडिशन किया है जिससे मुझे मिल सकता है एक कॉलेज अपने सपनों का। तो बस लग जाइए अपने काम पर, बिल्कुल भी फिक्र मत करिए। कभी लगे अगर आपको ऐसा कि आप हैं अकेले तो आप कर सकते हैं मुझसे बात और कर सकते हैं अपना प्रेशर रिलीज। आप बात करके अगर <coughs> आपको लगे कि आपसे अब नहीं हो पा रहा है तो जाइए अपने पेरेंट्स से बात करिए, अपने बड़े भाई बहन से बात करिए, अपने घर में किसी से भी बात करिए, मुझसे बात करिए और लग जाइए अपनी पूरी मेहनत से, क्योंकि आप चाह सकते हैं और आप पहुंच सकते हैं अपने उस कॉलेज में जिससे आपका और आपके परिवार का हो सकता है सपना पूरा। तो all the best, take care और मिलते हैं आपके कॉलेज के रिजल्ट्स के बाद। Bye bye.